Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज हमारे पास Samsung M02 phone आया है, वो कम्प्लीटली डेड कंडीशन में ओनली चार्जिंग लोगो आ रहा है। मैं यहाँ पे आपको शो कर दे रहा हूँ। पहले सबसे पहले इस फ़ोन में आपको बहुत ही कुछ सीखने को मिलेगा। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे चार्जिंग लोगो आ रहा है। ये तो कॉमन प्रॉब्लम है इसका कि सीपीयू का दिक्कत है, लेकिन काफ़ी लोगों की कमेंट भी थी कि हम एम्प्टी के सीपीयू निकालते हैं तो हमारा सीपीयू डेड हो जा रहा है, मतलब कि कोई रिस्पॉन्स नहीं है, यूएसबी में भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है, सीपीयू रिबल के बाद ओनली ज़ीरो ज़ीरो रहता है। तो आज हम इसका प्रॉपर आपको सही तरीका बताएंगे, प्रॉपर वे बताएंगे कि किस तरीके से आपको सीपीयू निकालना है। कोई भी आपका ट्रैक यहाँ पे टूटेगा नहीं और आराम से यहाँ पे आपका रिबॉलिंग परफेक्टली हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बोर्ड की कंडीशन, मतलब कि थोड़ा बहुत पेस्ट मारा हुआ है किसी भाई ने, तो मैं भी आपको एक बार चेक करवाऊंगा। थोड़ा सा पेस्ट हम मारेंगे, उसके बाद हम देखेंगे कि हमारा फ़ोन ऑन हो रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको ज़्यादा हीट नहीं देना है, मैं आपको चेकिंग के लिए बता रहा हूँ कि हमारा सीपीयू का दिक्कत है या फिर अदरवाइज़ कोई और दिक्कत है। तो जैसा कि आप देख सकते हो हमने हल्का सा हीट लगा दिया और अभी हम देखेंगे कि फ्रेंड्स हमारा बैटरी परसेंट शो हो रहा है कि नहीं। अगर यहाँ पे हमको पता ही है कि हमारा सीपीयू का दिक्कत है, लेकिन काफ़ी लोगों को कंफर्म करने के लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हीट लगाया है। देखिए अभी हम इसको चेक करेंगे और मेन मकसद यही है कि काफ़ी लोगों को वो भी प्रॉब्लम थी कि हम सीपीयू निकाल के टाइम हम दोनों को रिबॉल कर देते हैं, लेकिन हमारा पोर्ट नहीं बनता है ओनली सीपीयू लगाने के बाद। तो काफ़ी भाइयों का सीपीयू डेड हो रहा है एमटी के फ़ोन में। तो मैं आपको बताऊंगा कि सोल्डरिंग आयरन का टेम्परेचर कितना रखे, कितना टेम्परेचर से आप सीपीयू को निकालें। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अभी हमारा चार्जिंग परसेंट शो हो रहा है। तो जैसा कि आपने देख लिया कि मैंने यहाँ पे आपको बताया, तो अभी हम इसकी प्रोसेस को फ्रेंड्स स्टार्ट करेंगे। हम यहाँ पे वॉइस देते रहेंगे, कितना टेम्परेचर रखना है, कितना सोल्डरिंग आयरन का रखना है, वो सब कुछ हम आपको बताएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी एमएमसी है, यहाँ पे कुछ पेस्ट नहीं है ज़्यादा। तो पहले हम सीपीयू की साइड में जो भी हमारा पेस्ट लगा है उसको हम थोड़ा कटिंग कर देंगे। हमारी एसएमडी है क्विक 857 DW plus, यहाँ पे हमने टेम्परेचर 250 रखा है और एयर को 2 पे रखा है। ये एसएमडी के हिसाब से आपको इतना टेम्परेचर रखना है। इस तरीके से हम इसकी ग्लू को कटिंग करेंगे। ग्लू कटिंग करने से पहले एक बार आपको फ़ोटो ज़रूर खींचना है। कोई भी आपका रजिस्टर हो, कंपोनेंट्स हो, वो मिस हो जाए तो आपको उसको बाद में ज़रूर लगाना है, तो वो भी आपको चेक करना है। तो यहाँ से आपको प्रेस नहीं करना है फ्रेंड्स, ऊपर ऊपर से हल्के हाथों से चलाना है, जोर ज़बरदस्ती यहाँ पे मत करना, वरना आपका कंपोनेंट्स मिसिंग भी हो सकता है। तो थोड़ा ध्यान रखना है, आराम से करना है। 5-10 मिनट लेट होगा कोई दिक्कत नहीं, आराम से इसके ग्लू को कटिंग करना है और कोई भी आपका ट्रैक नहीं टूटेगा। उस तरीके से आप सीपीयू निकालोगे तो, तो मैं यहाँ पे आगे आपको बताता रहूँगा।
तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी जो साइड की जो ग्लू है वो कट हो चुका है। तो यहाँ पे ईएमएमसी की तरफ हमारी कोई भी ग्लू नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम थोड़ा पेस्ट लगा देंगे और अभी हम टेम्परेचर रखेंगे 350 और एयर रखेंगे 2 पे। और इसको पहले सबसे पहले फ्रेंड्स हम यहाँ पे 25-30 सेकंड तक हम इसको अच्छे से हीटअप करेंगे। और डायरेक्टली आपको ओपनर को नहीं डालना है, आप डायरेक्टली सीधा डाल दोगे और प्रेस करोगे तो आपका ट्रैक टूट जाएगा फ्रेंड्स। तो आपको चेक करना है फ्रेंड्स और हल्के से इसको बेंड करना है, ऐसा ज़बरदस्ती में भी आपको बेंड नहीं करना है। आराम से आपको देखना है कि हमारा कनेक्शन लूज़ हो रहा है बॉल्स, तभी आपको उसको हल्का सा बेंड करना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी ईएमएमसी सही से रिमूव हो चुकी है। तो इसमें ईएमएमसी पे यहाँ पे थोड़ा भी पेस्ट नहीं है, थोड़ा बहुत ही है। तो अभी हम यहाँ पे सीपीयू निकालेंगे तो उसको भी पहले हम अच्छे से हीटअप करेंगे और हम इसको कोने से देखेंगे फ्रेंड्स, पूरा अंदर नहीं डालेंगे ओपनर। और इस तरीके से हम देखेंगे हमारे आराम से ओपनर जाना चाहिए। और देखिए हल्का सा इसको बेंड किया, हमारा सीपीयू प्रॉपर तरीके से रिमूव हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आपको फ्रेंड्स निकालोगे, टेम्परेचर आप सेफ रखोगे तो आपका सीपीयू डेड नहीं होगा। और काफ़ी लोगों को वो भी होता है सीपीयू आराम से निकाल देते हैं, लेकिन इसकी क्लीनिंग करने करने के टाइम वो सीपीयू को डेड कर देते हैं। तो वो भी हम आपको आगे प्रोसेस बताएंगे कि कुछ इस तरीके से आप सीपीयू के ऊपर सोल्डरिंग आयरन रगड़ो, कितना टेम्परेचर रखो तो आपका सीपीयू थोड़ा सेफ रहेगा, वो भी आगे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्रेंड्स सोल्डरिंग आयरन की मदद से जो भी हमारी ज़्यादा बॉल्स है उसको हम पहले एक लेवल कर देंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर डिसोल्डरिंग वायर को रगड़ेंगे। तो जो भी फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी ट्रैक निकली है वो हमारी एनसी है, नॉट कनेक्टेड. और यहाँ पे अभी भी हमारा एक भी ट्रैक फ्रेंड्स निकला नहीं है। कुछ इस तरीके से हमने सीपीयू निकाला था, तो आपको भी कुछ इस तरीके से निकालना है, कोई भी आपका ट्रैक वगैरह टूटेगा नहीं। ज़बरदस्ती कर दोगे तो ट्रैक टूट जाएगा। हमारे से भी स्टार्टिंग में हुआ था, बहुत ट्रैक टूट जाती थी, लेकिन थोड़ा हैंड स्किल आपका भी थोड़ा सही हो जाएगा, बाद में कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स सोल्डरिंग आयरन इसके ऊपर हम इस तरीके से रगड़ेंगे, ज़्यादा प्रेस नहीं करेंगे, आराम से ही करेंगे। मैंने यहाँ पे वीडियो को स्पीड नहीं रखा है ताकि आपको भी वो भी मैं कहूँ समझ में आ जाए और वीडियो भी आप आराम से देख सको। तो आपको यहाँ पे भी ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, ज़्यादा प्रेस कर दोगे तो प्रॉब्लम ये भी हो सकती है कि आपस में बॉल्स जुड़ जाती है, लेकिन जो भी बॉल्स आपकी जुड़ती है वो एक साथ कनेक्शन होती है, तो वो कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन आप सीपीयू रिबॉल करने के बाद इसके ऊपर आप लगाओगे तो थोड़ा सा भी आप मिस्टेक कर दोगे तो आपस में बॉल ज़्यादा जुड़ जाएगी, तो भी आपका सीपीयू शॉर्ट हो सकता है, तो वो भी थोड़ा ध्यान रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा ग्लू क्लीन हो चुका है। तो लास्ट बार एक बार हम इसको डिसोल्डरिंग कर देंगे और एक बार चेक कर लेंगे फ्रेंड्स हमारा कोई भी ट्रैक टूटा है कि नहीं। 90% तो फ्रेंड्स हमारा कोई भी ट्रैक टूटा नहीं है, जो भी निकला है फ्रेंड्स वो हमारा एनसी है।
तो इस तरीके से आप करना है। देखिए हमारा कोई भी बॉल्स भी आपस में जुड़ा नहीं है और सही से हमारी क्लीनिंग भी हो चुकी है। तो यहाँ पे बोर्ड में भी फ्रेंड्स एक बार आपको ज़रूर ऐसा भी होता है कि आपके पास ऐसा फ़ोन आया, आपका सीपीयू सही कंडीशन है, एमएमसी भी सही है, लगाने के बाद भी आपका यूएसबी में कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है, तो आप सबसे पहले फ्रेंड्स पावर को रिबॉल कीजिए। होता है, कई बार होता है सीपीयू निकालने के टाइम आपका पावर आईसी है ना, वो ड्राई सोल्डिंग हो जाता है, तो आप इसको रिवॉल्व कर दोगे या फिर इसको हल्का सा हीट के देके इसको थोड़ा मूवमेंट करो पावर आईसी को, तो भी आपका पोर्ट बनेगा डायरेक्ट सीधा ओनली सीपीयू लगाने के बाद। आपका ऐसा हो, मैं फिर से आपको बता रहा हूँ कि आपने सीपीयू को लगाया, आपका पोर्ट नहीं बन रहा है सबसे पहले, तो आप एक बार पावर को रिवॉल्व कीजिए। आपको लगा कि हमारा सीपीयू तो सही लग गया है, फिर भी हमारा पोर्ट क्यों नहीं बना, तो आपका हो सकता है कि आप सीपीयू निकालने के टाइम आपका हीटिंग के कारण आपका पावर आईसी ड्राई सोल्डरिंग हो गया है, तो पावर को भी आप रिवॉल्व ज़रूर करना। तो फिर उसके बाद आपको देखना है कि फिर भी आपका पोर्ट नहीं बन रहा है तो आपका सीपीयू में कोई दिक्कत है या फिर आपका सीपीयू फिर से रिवॉल्व करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा सोल्डरिंग आयरन का जो टेम्परेचर है फ्रेंड्स, हमने 350 रखा है। आपको ज़्यादा देर तक इसको रगड़ना नहीं है एमटी के सीपीयू में, वरना आपका सीपीयू भी डेड हो सकता है, तो ध्यान रखना है। और हमने इसका ग्लू जो कटिंग किया था फ्रेंड्स, वहाँ पे भी हमने टेम्परेचर कितना रखा था फ्रेंड्स कि यहाँ पे 250 रखा था और एयर को 2 पे रखा था। और इस तरीके से यहाँ पे हमने इसको सफाई किया है इसकी। सीपीयू एमएमसी के ऊपर आप सोल्डरिंग आयरन रगड़ो तो टेम्परेचर कम रखना है, 250 350 के आसपास ही आपको सोल्डरिंग आयरन को रगड़ना है। तो जैसा कि फ्रेंड्स अभी यहाँ पे हम इसको रिवॉल्व करेंगे। अभी मैंने यहाँ पे थोड़ा वीडियो को स्पीड कर दिया है, तो जैसा कि देख सकते हो कुछ इस तरीके से हम प्रोसेस करेंगे। तो बने रहिए फ्रेंड्स वीडियो के साथ।
जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा सीपीयू, एमएमसी दोनों परफेक्टली रिबॉल हो चुका है और यहाँ पे हमारी जो क्लीनिंग की प्रोसेस थी वो भी परफेक्टली हो चुका है। तो यहाँ पे हम इतना सा पेस्ट लगाएंगे और सीपीयू लगाने से पहले एक बार आपको सीपीयू तरफ देखना है कि कोई भी वहाँ पे डस्ट वगैरह है या फिर नहीं है, वो आपको ज़रूर चेक करना है। कोई भी बॉल्स आपस में जुड़ी है, कोई भी एक्स्ट्रा बॉल्स भी अंदर आ नहीं गई है ना, वो आपको ज़रूर चेक करना है। उसके बाद आपको सीपीयू की पोजीशन आपको देख लेना है। देखिए कॉर्नर पे आपको पॉइंट दिख रहा होगा, उसके साथ आपको सही से सेट करना है। उसके बाद अभी हम यहाँ पे टेम्परेचर रखेंगे 350 और एयर को रखेंगे 2 पे और इसको हम 25-30 सेकंड तक इसको अच्छे से हीटअप करेंगे। हमारे जो पेस्ट लगाया है पेस्ट हमारा बाहर आने लगेगा। उसके बाद हम हल्का सा सीपीयू को मूवमेंट करवाएंगे। अगर काफ़ी लोगों को वो भी प्रॉब्लम आती है तो एक बार एमएमसी लगाने से पहले एक बार पोर्ट ज़रूर चेक करें। तो अभी यहाँ पे हम पोर्ट चेक नहीं करेंगे क्योंकि हम इसको एकदम सही से वे में ही टेम्परेचर में निकाला है, तो अभी हम चेक नहीं करेंगे क्योंकि हमको पता है कि हमने इसको परफेक्टली सीपीयू को लगाया है। तो काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम आती होगी तो उसको ज़रूर चेक करना है। एमएमसी लगाने से पहले आपका एमटीके का पोर्ट बनना चाहिए। अगर पोर्ट नहीं बन रहा है तो फ-, सबसे पहले आपको क्या करना है, पावर को रिबॉल करना है। पावर रिबॉल करने के बाद भी पोर्ट नहीं बने तो आपको सीपीयू को फिर से रिबॉल करना है। फिर से रिबॉल करने के बाद भी आपका प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुआ तो आपको आपका सीपीयू है वो डेड हो गया है, वो याद रखना है। तो चलिए यहाँ पे अभी हम इसको एमएमसी को भी सही से लगा देंगे। अगर एमएमसी लगाने के बाद भी आपका पोर्ट बनने लगे और एमएमसी आपका सही कंडीशन है तो आपको क्या चेक करना है फ्रेंड्स कि आपका सीपीयू से जो एमएमसी की तरफ आपकी जो लाइन आ रही है वहाँ पे आपको जीआर ज़रूर चेक करना है। अगर कोई भी एक आध बॉल्स मिसिंग के कारण सीपीयू पे सही से कनेक्ट ना हुआ हो तो भी आपका पोर्ट ऑटो पोर्ट बनने लगता है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा सीपीयू एमएमसी परफेक्टली रिबॉल हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अभी हम चेक करेंगे फ्रेंड्स कि पहले तो हमारा डेट कंडीशन था, वो लोगों पे था, वो डेट कंडीशन ही। तो यहाँ पे हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है या फिर अदरवाइज़ कोई हमें पावर को भी रिबॉल करना पड़े। तो चलिए जो भी हो हम देखते हैं और यहाँ पे चार्जिंग पे कनेक्ट करते हैं।
तो बने रहिए फ्रेंड्स हमारे वीडियो के साथ। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार हो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि हम ऐसी वीडियो आपके डेली लाते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अभी लोगो तो आ चुका है, मतलब कि सी पी यू से हमारा सही से इंस्टॉल हो चुका है, पावर का कोई रिबॉल नहीं है, करना पड़ेगा अभी। तो चलिए थोड़ी देर वेट करते हैं कि बैटरी परसेंट हमारा शो होना चाहिए, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या हमारा फ़ोन परफेक्टली वर्क कर रहा है या फिर टच का कोई इश्यू है वगैरह, हम सब चेक कर लेंगे। तो अभी हम इसको ऑन करेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे M02 आ चुका है, M02 dead solution friends. यहाँ पे अभी थोड़ी देर वेट कर लेंगे, क्योंकि आप C P U M M C reball करो तो कई बार आपको थोड़ा टाइम लग सकता है। मतलब कि काफ़ी लोगों को वो भी होगा कि बहुत टाइम लगा बूटिंग के टाइम, तो कई बार आपको एक दो बार ऐसा प्रॉब्लम होता है, फिर तीन चार बार आप फ़ोन को रिस्टार्ट करोगे तो आपका जो नॉर्मल लेवल पे आ जाएगा, फिर आपका फ़ोन ऑन होने में टाइम नहीं लगेगा, वो भी आपको याद रखना है। C P U M M C reball करने के बाद आपको कई फ़ोन में ऐसा देखने को मिलेगा कि आपकी स्टार्टिंग होने में आपको बहुत टाइम लगता है, और कई फ़ोन रिबॉल के बाद भी तुरंत स्टार्ट हो जाता है। तो वो कोई दिक्कत नहीं, आपको फ़ोन को रिस्टार्ट करते रहना है चार पांच बार, फिर आपका सही कंडीशन में आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो प्रॉब्लम था वो सही से सोल्व हो चुका है। तो मैंने जो बताया आपको कि एम टी के सी पी यू पे कितना टेम्परेचर रखना चाहिए, किस तरीके से सोल्डरिंग आयरन को रगड़ना है, कितना टेम्परेचर आयरन का रखना है, वो सब कुछ मैंने फ्रेंड्स बता दिया। फिर भी एक बार आपको बोर्ड की कंडीशन दिखा देता हूँ, फिर बोलने वाला वो भी बोलेंगे कि बोर्ड चेंज नहीं कर दिया, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आज के लिए भाई इतना ही था। वीडियो पसंद हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।